आज की इस video में हम बात करने वाले हैं पैन कार्ड आखिर हमें कौन सी वेबसाइट से बनवाना चाहिए और इस video को देखने के बाद आपको एकदम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलिए video शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया है तो video को लाइक कर दें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आपने पैन कार्ड अब यानी कि बनने के लिए दे दिया है और आपको अभी तक पता नहीं चल पा रहा है कि आखिर पैन कार्ड आपका कहां पर है, तो आप बहुत ही ईजिली तरीके से पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली मोबाइल उठाना है, मोबाइल में लिख देना है इंडियन पोस्ट, ठीक है। और आपके पास मेल आया होगा या फिर मैसेज आया होगा, उसमें आपको एक ट्रैकिंग नंबर दिया गया होगा, तो आप वहां पर जाकर और इंडियन पोस्ट में जाकर वहां पर आप ट्रैक कर सकते हैं अपने पैन कार्ड को, ठीक है। अब पैन कार्ड आखिर हमें बनवाना कौन सी वेबसाइट से चाहिए, आखिर कौन सी वेबसाइट हमारे पैन कार्ड के लिए सबसे अच्छी है और कौन सी पैन कार्ड से यानी कि कौन सी वेबसाइट से पैन कार्ड बनवाने में हमें सबसे अच्छा सुविधा मिलती है। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यूटीआई, एक तो ये वेबसाइट है जो कि आप इस वेबसाइट के भी द्वारा पैन कार्ड बनवा सकते हैं। दूसरी वेबसाइट है एनएसडीएल, ठीक है, जो कि आप उसके भी द्वारा यहाँ पर पैन कार्ड बनवा सकते हैं। पैन कार्ड आप दोनों ही वेबसाइट से बनवा सकते हैं, दोनों की ही मान्यता एक बराबर है, किसी पर भी ये नहीं है कि इसकी मान्यता ज़्यादा है और इसकी मान्यता कम है, ठीक है। पर यह है कि अगर आप इस वेबसाइट से बनवाते हैं तो ये वेबसाइट से आप जैसे कि सेवा केंद्र से ही आप इसे अप्लाई करवा सकते हैं, ठीक है। और ये आईडी सभी के पास होती है, जनसेवा केंद्र वालों के पास। पर जो एनएसडीएल की वेबसाइट है उसकी जो आईडी है वो हर किसी के पास नहीं होती है। अगर आप उस वेबसाइट से बनवाते हैं तो आपको क्या बेनिफिट होगा, जैसे कि अगर आप इस वेबसाइट से बनवाते हैं यूटीआई की वेबसाइट से, तो यह है कि आपका जो भी पैन कार्ड होगा उसका आपको कवर नहीं मिलेगा, ठीक है। और इसी के साथ में एनएसडीएल की वेबसाइट से बनवाते हैं तो आपको कवर जैसे कि पूरा का पूरा मिलेगा, आपको जो पैन कार्ड है वो पूरी तरीके से सुरक्षित रहे, इस तरीके से आपको उसका कवर मिलता है। तो चलिए फटाफट हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, किस तरीके से हमारा पैन कार्ड इसका निकलता है और आखिर इस पैन कार्ड में और उस पैन कार्ड में क्या डिफरेंस होगा। तो मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ये मैंने थोड़ी सिक्योरिटी की वजह से यहाँ पर थोड़ा सा टैप लगा दिया था, ठीक है, ताकि जो मेरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो लीक ना हो, ठीक है। और इसी के साथ में थोड़ा सा यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ भी ये नियम रहता है, तो मुझे ये थोड़ा करना ही पड़ता है, ठीक है। तो इसके बाद में यहाँ पर आपको जो कि पैन कार्ड के नियम वगैरह होंगे वो आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे लिखे हुए। इसी के साथ में इसमें लिखा है अगर आप एक पैन कार्ड से अधिक यहाँ पर यानी कि दो पैन कार्ड चलाते हैं और ऐसे में कोई भी ऑफिसर यानी कि कोई भी अधिकारी आपको पकड़ लेता है तो आपको यहाँ पर दस हज़ार रुपये तक का यानी कि पेनाल्टी ऑफ अप टू यानी कि आपको यहाँ पर जुर्माना लग सकता है, ठीक है। तो इसका सीधा सीधा मतलब यह है। और भी आप इसके रूल हैं वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल तो हम पैन कार्ड देख लेते हैं। तो जो पैन कार्ड है वो आपका कुछ इस तरीके से आया होगा, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा ये की पर्सनल जानकारी की वजह से मैंने इसे थोड़ा यहाँ पर इसे छुपा दिया है, ठीक है, जैसे कि नेम और डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। तो जो आपका पैन कार्ड होगा कुछ इस तरीके से होगा, इसका आपको कवर नहीं मिलता है, इस वेबसाइट के जरिए बनवाते हैं तब, ठीक है। फीस दोनों की एक ही लगती है, अगर आप इस वेबसाइट से बनवाते हैं जैसे कि यूटीआई की वेबसाइट से या फिर एनएसडीएल की वेबसाइट से, ठीक है, फीस एक ही बराबर करती है, ठीक है। अगर आप पैन कार्ड बनवाने जा रहे हैं तो मैं आपसे कहूँगा आप एनएसडीएल की वेबसाइट से ही बनवाएं, क्योंकि उसका जो पैन कार्ड है उसके साथ में आपको कवर भी मिलता है, पर इसके साथ में आपको कवर नहीं मिलता है, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिस भी आपने वेबसाइट के ज़रिए बनवाया होगा उस वेबसाइट का आपको यहाँ पर नेम देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप यहाँ पर जैसे कि हेल्पलाइन नंबर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको मुंबई का यहाँ पर जो कि कोड है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से तो आप यहाँ पर पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको जनसेवा केंद्र पे जाना है और ये पैन कार्ड आपको हर कोई जनसेवा केंद्र वाला अप्लाई कर देगा और वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। पर एनएसडीएल की वेबसाइट ऐसी है जो कि आपको एक अलग से आईडी लेनी पड़ती है, तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी होगी और आप सब कुछ समझ गए होंगे। फिर भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में।